हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके SSC MTS के लिए GK GS के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रट लीजिएगा और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नुकसान न करते हुए सीधे अपने क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दिया गया था कि संगम राज्य पांड्य की राजधानी क्या थी, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा इसकी राजधानी आपका मदुरई था। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मदुरई। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि किस ब्रिटिश अधिकारी के गोली चलाने के आदेश के परिणाम स्वरूप जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो देखिए यह जो आपका गोली चलाने का आदेश दिया गया था यह आपका रेजिनाल्ड डायर के द्वारा दिया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा रेजिनाल्ड डायर। और यह आपका जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है यह कब हुआ था, तो यह आपका तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को पंजाब के अमृतसर शहर नामक स्थान पर हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा रेजिनाल्ड डायर। इसके आगे देखिए अगला आपका देखिए क्वेश्चन दिया गया था कि निम्नलिखित में से कौन भारत रत्न से सम्मानित होने वाले पहले संगीतकार थे, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एम एस सुब्बुलक्ष्मी थे। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि राजनीति पर ग्रंथ अर्थशास्त्र किसने लिखा है, तो देखिए जो आपका अर्थशास्त्र पुस्तक है यह आपके कौटिल्य यानी कि चाणक्य के द्वारा लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि डैश ने जुलाई 2022 में विश्व खेलों 2022 की मेजबानी की है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा आपका विश्व खेलों 2022 का मेजबानी किया गया है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारत में सड़कों को उनकी क्षमता के अनुसार डैश वर्गों में वर्गीकृत किया गया है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा इसे आपका छः वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि निम्नलिखित में से क्या पश्चिमी घाट का एक हिस्सा नहीं है, तो देखिए पश्चिमी घाट का हिस्सा आपका महादेव पहाड़ी नहीं है, ये आपका पूर्वी घाट का हिस्सा है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा महादेव पहाड़िया। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है डैश कहलाता है, तो इसे आपका आभासी प्रतिबिंब कहा जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि फीफा विश्व कप 2022 की मेजबानी किस देश ने की थी, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कतर के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन था कि बांग्लादेश निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सिक्किम के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि बौद्ध वास्तुकला के संदर्भ में चैत्य क्या क्या अर्थ होता है, तो देखिए चैत्य की बात करें तो इसका अर्थ आपका होता है प्रार्थना कक्ष, यानी कि चैत्य में आपका प्रार्थना किया जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि अक्टूबर 2022 की स्थिति के अनुसार इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना के अंतर्गत 60 वर्ष या उससे अधिक आय के बीपीएल गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले व्यक्ति उन्नासी वर्ष की आयु तक डैश की मासिक मासिक वेसन वे पेंशन के हकदार हैं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, इन्हें आपका दो सौ रुपये दिया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दो सौ रुपये। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया था कि जीएसटी बिल में कितने टैक्स स्लैब वर्गीकृत है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा इसमें आपका चार है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा चार। और जीएसटी को कब जोड़ा गया था भारत में? तो देखिए जीएसटी को आपका 2017 में जोड़ा गया था। सबसे पहले जीएसटी आपका फ्रांस में लागू हुआ था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि झिझिया बिहार का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है जिसे पौराणिक शहर मिथिला में किया जाता है। यह नृत्य केवल महिलाओं द्वारा किया जाता है। संपूर्ण नवरात्रि में नौ रात्रों को यह त्यौहार देवी डैश के तीन रूपों तीन रूपों की पूजा करने के लिए मनाया जाता है। देखिए यह जो त्यौहार है यह आपका नवरात्रि में तीन देवी का पूजा किया जाता है। तीन देवी कौन कौन से हैं? देखिए लक्ष्मी जी की किया जाता है, पार्वती जी और आपका सरस्वती जी की पूजा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा लक्ष्मी, पार्वती और आपका सरस्वती। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारतीय राष्ट्र कांग्रेस ने सन उन्नीस सौ उनतीस में डैश की अध्यक्षता में पूर्ण स्वराज प्रस्तावित किया था। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस में जो आपका लाहौर में आपका अधिवेशन हुआ था, इसके अध्यक्ष आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और इसमें पहली बार आपका पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि अक्टूबर 2022 की स्थिति के अनुसार भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं। देखिए मौलिक कर्तव्य की बात की जाए तो भारतीय संविधान में आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। देखिए जो आपके दस मौलिक कर्तव्य हैं इसे आपका बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था और जो आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है इसको छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में जोड़ा गया था। और जो आपका मौलिक कर्तव्य है ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य आपके रूस के संविधान से लिया गया है। और टोटल मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो आपके ग्यारह हैं। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ग्यारह। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि M U D R A योजना में एम का क्या अर्थ है? तो देखिए एम का अर्थ आपका माइक्रो होता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि किसी व्यक्ति को भारत के उपराष्ट्रपति बनने के योग्य होने के लिए उसकी आयु न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? तो उसकी आयु आपका पैंतीस वर्ष होना चाहिए।
देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी परत पृथ्वी की वायुमंडलीय परत में से एक नहीं है। देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जो अंतःमंडल है ये आपके वायुमंडलीय परत के हिस्सा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन दिया गया था कि पंडित बिरजू महाराज को निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा इन्हें आपका पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। और पंडित बिरजू महाराज का संबंध किस नृत्य से है? तो पंडित बिरजू महाराज का संबंध आपके कथक नृत्य से है। और कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथक की बात करेगा तो कथक आपका उत्तर प्रदेश राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। इसके आगे देखिए अगला आपका देखिए क्वेश्चन दिया गया था कि भ्रूण की वह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक भागों की पहचान हो सके डैश कहलाती है, तो इसे आपका गर्भ कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा गर्भ। देखिए इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि डैश ने जैव विकास की अवधारणा को अपनी पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीच में दिया है। तो देखिए जो आपका पुस्तक है द ओरिजिन ऑफ स्पीच ये आपके चार्ल्स डार्विन के द्वारा लिखा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन यानी कि चार्ल्स डार्विन। देखिए इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि केंद्र सरकार ने हाल ही में युवा 2.0 योजना शुरू की है। यह डैश वर्ष से कम आय के युवा और नवोदित लेखकों के लिए एक प्रशिक्षण एवं परामर्श कार्यक्रम है। तो देखिए यह जो आपका कार्यक्रम है यह आपका 30 वर्ष से कम युवा के लिए है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार यानी कि 30 वर्ष। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंश वंशों के शासक डैश के ऊपर नियंत्रण को लेकर सदियों तक आपस में लड़ते रहे। तो देखिए इनके बीच आपका कन्नौज को लेकर काफ़ी ज़्यादा युद्ध होता रहा। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि कन्नौज। अगला क्वेश्चन दिया गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी देवी या देवता उड़ीसा के पुरी रथ यात्रा उत्सव से संबंधित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा भगवान शिव का संबंध इससे नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो भगवान शिव। तो देखिए आज हमने आपके 25 महत्वपूर्ण SSC MTS के प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसको हमने इस वीडियो में अच्छे से देखा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं।